हालो इस्टुन्स से लास्ट एक्जैंपल इसके बास सीधे मिसलेश एक्साइज यहां रहा था सांट्रोड ओफ राइंगिल अब इसको नेमिंग ने दो और यह के पॉइंट्स कितने अब हमें के पता वी नो डाट कंडिशन ओफ सांट्रोड यहां जो आपके पास सांट्रोड के पॉइंट्स होते हैं वह एक्चॉल के अंदर आपके पास इन तीनों पॉइंट से मिलके बनते हैं कैसे एक्चॉल में इस आगए वाल है एक्चॉल में इसके एक्वाल है और यह इसके एक्वाल है तो 1 इक्वल्स तो मैं कह सकता हूँ X1 प्लस X2 अब देखो X1 X2 कौन हो जागा इसके लिए 3 और माइनस 1 ठीक है और X3 की जगे मैंने क्या मान रखा है वहाँ X मान रखा है तो वह मैं पूट कर दूँगा है यहाँ पर 3-1 प्लस X divided by 3 यह फिर 1 इक्वल्स तो Y1 के लिए उठा और Y2 की वैल्यू कित्ती दे रखी मुझे हैं आपर 7 दे रखी तो दोनों को addition करेंगे बिल्कुल करेंगे तो आज़ा है पर पूट करेंगे आपर 1 इक्वल्स तू माइनस 5 प्लस 7 अब आप इनको सॉल करो 3 इक्वल्स टू 3 मेरे से वन गया 2 प्लस X एक्वल्स का वैल्यू क्या वन आज़ा है इतर आज़ा है इक्वल्स टू 2 plus y, y का value कितना आ गया, 1 आ गया, 3 equals to 1, 1 plus z कितना हो गया, 2 equals to z आ गया, आपके पास जो coordinate आ गये है, coordinate of point c, वो क्या आ गया है, x की value 1, y की value 1, z की value 2, यह आपका अंसर, mislaneous question 9, complete, clear है आपके, next हम मलेंगे, mislaneous exercise को पर,